तारीक मसूस सहार ने सुना सकते हैं गिटार का ज़रूरी होना है या वैसे भी सुना सकते हैं मुंतजिर हूँ सितारों की जरा आँख लगे चांद को छट के बुला लूगा इशारा करके अगर हम जूट बोलेंगे तो रेड बलब जलेगा अगर सच बोलेंगे तो ये गरिन बलब जलेगा हेलो फ्रेंड्स तो मैं ही ना मैं तौसीफ वैलकम है आपका फन्वित तौसीफ में तो आज हम आज एपिसोड नमबर 42 येस एपिसोड नमबर 42 है और जो आज हमारे गेस्ट है यानि कि जिनकी हम वीडियो वाच करने वाले हैं कौन होंगे मुफ्ती तारीक मसूस सहब और जो वो फसे है ना दो वीडियो में अपने ही बियान में और वो कैसे फसे और कैसे निकले है ना कसम से मज़ा ही आ जाएगा देख कर के और पेट के दर्द की दवाई ले कर के देख कर के देख कर के चलो मैंने सुना है कि मियूजिक के बगएर ऐसा गाना सुनना शर्ण जाइज है जिसमें कोई शर्की अबाद ना हो मैंने ये भी सुना है कि अगर ऐसा गाना गाया या सुना जाइज जिसमें नामहरम से महबत का इजहार हो तो वो नाजाइज है लेकिन मेरे सवाल ये है कि फिर तो FSE और मेट्रिक में अर्दू की किताब में घजले पढ़ना भी नाजाइज होगा इसमें कितनी हकीकत है बराहे महरमानी बता दें घजलों में और गानों में फरक है गाना गाना अच सही नहीं है ना सुनना ठीक है ना गाना हच जए है जाए मेजिक के बगार ही क्योंना अबL बता इतनी गुंजाइश है मिया भी भी वी एक दूसरे को बगार म्यूजिक के गाना सबढ़ा है एक ब्यान में कहा था कि अपनी बीवी को गाने सबस्कते हैं तो इसमें बढ़े किस तरह का यह पर्स्टनल बात्यान मुलाना साहब ने मना कर दिया तो हमें कोई हक दी मैं अपने जंता को अपनी पप्लिक है जो लोग देखते हैं उसको हम बताना चाहते है कि हम लोग जितने भी रियल पर रियक्ट करते हैं चाहिए वो मौलाना साय वो चाहिए वो कोई और भी पब्लिक हो तो सिर्फ हम लोग हसी मजाग के लिए करते हैं तू समझा नए तू समझा नहीं इसलिए अब चलते हैं दूसरे वीडियो के तरफ जब अगर निका हुआ हुआ है तो निका होने के बाद अगर रुखसती नहीं हुई तो उसकी क्या हुदूद है और मतलब हुकूबर फ्राइस क्या लासी है आपस की म्यूचल अंडरिस्टेंडिंग से जब चाहें रुखसती कर लें बिला वज़ा उसमें ताकीर करना जब निका हो गया तो ओफिशली रुखसती ना भी हो अन उफिषली रुखसती कर सकते लिया रहत अंदोरी का शयर है छिपर में मुलागे कर में सितारों की जरा आँख्ड़े इनके सवाल के जवाब है इनके पास क्या होता है न कि बहुत सारे सवालात आते हैं तो सही बात है जब निकाह हो गया उसके बाद ये जो मौश्रा है ये घर वाले है वो रोकने वाला मिया बीबी को कौन होता है और हकीकत में रोकना तो ये भी नहीं चाहिए कि निकाह ले मतलब निकाह कर दो और उसके बाद फिर आप बेटी की विदाय नहीं करो ही निकाह करो विदाई करो भाई रफा रफा करो अबागी नहीं तो फिर मौलाना साहब का ट्रीक अपना हो ओ यार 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 ये कित्ती ओसम है मां के आगे है ना कोई कुछ नहीं बोल सकता असा जोता है यही चीज अभी मैं बोलने ही वाली थी ऐसा होते है बहुत बार कभी-कभी तो मैं उठा के रख दी पर हाँ जब ज़्यादा काम कुछ आता है मैं ठक जाती हूं और फिर अगर मैं देख लेती कि यह खाना वाना खाके उठाया देख रहे कि काम कर रही कर रही है बंदी तो चल भाई आज मैं थोड़ा सा एल्प कर दू अपना खाना के प् पर दूट्व मां का वह अच्छा लग रहा है तुमारी बइवी है आपके तो बीवी है ना बीवी होती ना तो दर्द समझ तर्द समझते हैं दर्द समझती हैं यह मैं बता रहा हूं ना कि यह मशीन जूट कैश से पकड़ेगी अगर हम जूट भोलेंगे तो ऑल गर सच बोलेंगे तो यह गिरीन बलब जलेगा इसको पकड़ेगास सवाल पूचना पधा कहां से आ देखने गया था कॉन से फिल्म देखने गया था वागबा जूट बोला है अरे बाबा आशिकी टू ओ आशिकी टू बहुत बत्तमीज हो गया है जब हम तेरी उमर में थे ना तो दार्मिक फिल्में देखते थे बस करिए पकड़े गए ना आप भी जूट तो बोले गई आखिर बेटा भी तो आपका है अस्ताफुला हम समझे ना आए हमी क्या हमी ने बाइब आज का सारा रील मैंने निकाला है कोई भी यह एक्सपेक्ट नहीं कर पारी होगी कि इस रील में क्या होगा या और भी किसी रील में क्या हो रहा है भाई आप लोग कमेंट करके बताना कि मेरा पसंद क्या हुआ रील कैसा है उससे मेरा क्या फाइदा मुझे क्या मिल रहा है मुझे क्या दिराय कोई उससे मुझे क्या फाइदा हो रहा है मुझे यह समन्यारी मुझे कोई कमेंट तो करके बताओ मशीन आप लुग चाते हैं नहीं अचलो जल्दी से दूसरे हस्बन भाई पे आते हैं चलो अबाओ सब्सक्ते हैं कि यार इंग्लिस विना कसम से बर्वा देगा किसी दिन एवरिटिंग इस टेंपरेरी बट मेर मैं मैं इस पर्मानिन प्रेगनेंट यह तो वो मुझे याद दिला दी भावी जी घर परे की अंगुरी भावी जब फातिमा थी होने के लिए और मेरी तब्यत खराब थी तो वह सारे इने भी होते थे इने भी चक्कर आता था इने भी घृटी जैसा लगता था तो मुझे डिल देखने के बाद मुझे इनका ही वक्त याद आया उनिया विघ लोग्त वीडियो में अलविदा प्लीज रवाइब कर देना लाइक कर देना पतानी क्या ज़िक्ता बोलेगी बाइ बाइ